नमस्कार, मैं PMDNS सिंग और आप देख रहे हैं कमाल यार इस वक्त की बहुती बड़ी और लाजवाब गब निकल कर सामने आ रही है नेपाल के लिए ये खबर जुड़ी हुई है नेपाल और यूपी के मुख्यमंतरी आदित्यनाथ योगी से अब यहाँ पर योगी ने नेपाल के बारे में ऐसा क्या करके दिखाया है जिसकी बदोलत इनके चर्चे और नेपाल के चर्चे पूरी दुनिया भर में हो रहे है जिसके पीछे क्या रीजन रहा ये भी योगी ने बताया है तो वो भी हम जानेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा important बात हो जाती है actual में yogi जो कि यहाँ पे नेपाल से बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं क्योंकि वो हिंडुतab को सरवप्री मानते हैं और वो कई बार यहाँ पे नेपाल की चरचाएं भी करते हैं और इसके साथ-साथ नेपाल का दोरा करना भी पसंद करते हैं वहाँ के मंद्रों को भी बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं और वहाँ की कल्चर, संस्कृति सभी चीजों को लाइक करते हैं तो अब यहाँ पे जो मुक्यमंत्री या अदित्यनाथ योगी है उन्होंने ऐसा क्या किया है वही जानेंगे तो वीडियो के अंतक बने रही है और अगर आप चैनल पे नए हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइक दबा लिए ताकि आप उपला अफडेट भी सबसे पहले मिले के चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों बात कुछ ऐसे है कि धरम निर्पेक्सता पर योगी आदित्यनाथ के विचारों के लिए नेपाल पर उनका निमंद बहुत ज़्यादा परचलित हो रहा है आदित्यनाथ योगी ने सरत परधान और अतुल चंद्रा ने यहाँ पे यूपी के मुक्यमंत्री के निमंद के बारे में कुछ लिखा है जिसके बारे में वो कहते हैं कि 18 मई 2006 जिस दिन नेपाल एक धरम निर्पेक्स रज्य बन गया और योगी इस चीज को ब्लैक डे ओफ नेपाल कहते हैं कहीं ने कहीं अपनी बुक के अंदर उन्होंने जो बुक लिखी है दोस्तों नेपाल के उपर उसकी नाम भी बताएंगे इसके साथ साथ उसके बारे में क्या क्या चीजे लिखी है उन्होंने वो भी बात करेंगे उनकी बुक का नाम है हिंदू राष्टर नेपाल उसके नीचे उसका टाइटल है अतीत और वृत्मात मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको ये पूरी बुक यहाँ पे रीड करनी है या फिर इसके बारे में वीडियो सुनना है तो मैं अगला वीडियो उसके बारे में बना दूँगा आप हमें कोमेंट सेक्शन में बता देना इसके यहाँ पे जो लेकक हैं वो योगी आदित्यनात हैं और शंशद हैं जो कि अभी यहाँ पे लोकसभा के और यहाँ पे अधेक्स विसु हिंदू महासंग भारत है उसके दवारा ये लिखी गई है इसके साथ साथ अगर बात करें दोस्तों इस किताब के अंदर क्या क्या है तो सबसे पहले प्रष्ट पर आपको देखने को मिलेगा पसूपती नात मंदिर जो कि नेपाल का सबसे फेमस मंदिर है ना किवल नेपाल का सबसे फेमस मंदिर है जबकि ये पूरे वर्ल्ड वाइड फेमस मंदिर है इसकी माननेता भी बहुत जादा है इसके दूसरे प्रष्ट पर आपको देखने को मिलेगा महायोगी स्री गुरू गोरक्स नात जी की जिनकी पुजा यहाँ पे हिंदुतव में बहुत उचकोटी की होती है इनको उचकोटी का यहाँ पे साध माना जाता है इसके बारे में आप बखो भी जानते होंगे इसके बाद इसी किताब के अगले प्रस्ट पर खुलता है बोध सवें भृतनात मंदिर तो यहाँ पे यह जो चीजे हैं वो भी नेपाल के अंदर काफी जादा अदभुद चीज है और हम कह सकते हैं कि अदभुद टेंपल है जिसके बारे में हम स्टडी कभी बाद में कर सकते हैं अगर आप चाहें तो लेकिन यहाँ पे जो चीजे हैं वो क्या कहती है योगी अदित्यनात की जो बुक है यहाँ से सरू होती है अब इस मंदिर की फोटो के बाद विशो का एक मात्र हिंदू राष्टर नेपाल यद भी हमारा पडोसी मित्र है यानि कि उनके कहने का मतलब है कि भारत का पडोसी मित्र है और यहाँ पे राष्टर नहीं सम्मान और सांजा संसकर्टी विरासत के कारण सहोद्र भाई जैसा एक मात्र राष्टर है यद भी वहाँ के इतियास के बारे में ज़्यादातर लोगों को कई खास जानकारिया नहीं है यानि कि योगी अदित्यनाथ बताना चाते हैं कि मैं बिल्कुल इस जो हिंदू राष्टर है उसे पूरे वर्ल्ड वाइड फैमस करना चाता हूं जिल लोगों की इसकी जानकारी नहीं है वो मेरी किताब से बढ़े गोरक स्पीट के उत्त्रा दिकारी और मेरे पट सिस्य गोरक पूर के सांसद योगी अदित्यनाथ में इस दिसा में नेपाल के अतीत और वर्तमान के समन्द में एक प्रमानिक इतीवर्ती यथोपलबद और यहाँ पे सामगरी और जानकारी के अधार पर इस संक्सिप्त किंतू यहाँ पे सार भरित पुस्तक के माध्यम से परस्तुत किया है नेपाल का इतियास कहें वर्तमान कहें और किस तरह से बदलाव लाया जा सकता है हिंदु राष्ट नेपाल के बारे में वर्तमान यहाँ पे दुर्गामी प्रभाव वाले राजनेतिक घटना कर्मों और संकट के बारे में भी उन्होंने बात कही है कहने का मतलब ये है कि नेपाल के अंदर जो ये चीजे बदला हुए हैं जैसे कि दरम निर्पेक्स होना योगी आदित्यनाथ को अच्छा नहीं लगा नहीं होना चाहिए था ऐसा क्योंकि जो हिंदू राष्ट्र है वो हिंदू राष्ट्र ही रहना चाहिए योगी आदित्यनाथ ने इसके बारे में कई और भी एक्जामपल सेट किये हैं कि जैसे यहाँ पे Muslim है उन्होंने Hinduism के अंदर जो मिनारे हैं उनका नाम बदलना सरू किया कई यहाँ पे गाओं के नाम भी बदले जो की Muslim culture से विलोग करते हैं उनका नाम तो हम सबस्ट रूप से कह सकते हैं कि Hindu राष्ट नेपाल वो चाहते हैं और उसका नाम भी ऐसा ही हो ये भी वो चाहते हैं और इस book के अंदर आगे अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे Hindu राष्ट नेपाल का अतीत और जो वर्तमार है उसका culture आता है उसके पाद किस तरह से नेपाल बना इसका भी जिकर आता है उसके बाद ये भी जिकर आता है कि किस तरह से यहाँ पे जो great king पर्थवी नरायन सा हैं उन्होंने यहाँ पे नेपाल को और ज़्यादा expand करा यानि की बढ़ाया उसका भी जिकर आता है इसके साथ साथ यहाँ पे जब राजसाई के अंदर महाराजा धिराज महंदर विक्रम सा थे उनके बारे में उन्होंने जिकर करा इस किताब के अंदर हम कह सकते हैं कि हर एक चीज के बारे में एक बढ़िया यहाँ पे चीज का जिकर किया है और एक यहाँ पे फैंसला लिया गया जो कि मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है दोस्तों यहाँ पे योगी के इस बारे में या फिर इसके जो प्रेटिकुलर किताब लिखी गई है हिंदू राष्ट नेपाल उसके बारे में आपकी क्या राय है अपने विचार कमेंट सेक्शन में जुरूर लिखे